फर्टिलाइज़र आधुनिक खेती की धुरी है। हालाँकि फर्टिलाइज़र का यूज़ करना दो धारी तलवार की तरह है, क्योंकि एक तरफ़ तो ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ करके जो हमारी मिट्टी अपनी गुणवत्ता खो दे रही है, उसके साथ साथ असंतुलित मात्रा में जो उर्वरक का उपयोग हो रहा है, उससे फ़सल की गुणवत्ता भी प्रभावित हो रही है। इस विषय में एक जो सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय रहा है वो है नैनो फर्टिलाइज़र। नैनो फर्टिलाइज़र का खोज जो है हाल ही के वर्षों में हुआ है और ये सबसे ज़्यादा चर्चा इंडिया में इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी हाल ही के दिनों में जो इक्को कंपनी ने नैनो के कुछ प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं, जिसमें से नैनो नाइट्रोजन, नैनो कॉपर और नैनो जिंक है। हालाँकि नैनो से रिलेटेड बहुत सारे खाद लगभग जितने भी फर्टिलाइज़र हैं सर रासायनिक में वो सारे नैनो में उपलब्ध हैं। हालाँकि इक्को ने अभी ये तीन प्रोडक्ट ही लॉन्च किया है। तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो नैनो फर्टिलाइज़र क्या है और नैनो फर्टिलाइज़र के यूज़ के क्या बेनिफिट हो सकते हैं और आगामी खेती का अगर भविष्य भी शायद हो सकता है यानी इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। नैनो शब्द का एक शाब्दिक अर्थ होता है कि एक बिलियनवे हिस्सा। कहने का मतलब ये है कि अगर हम लोग एक मीटर के जो एक अरबवें भाग को नापते हैं तो उसको हम लोग नैनोमीटर में नापते हैं। एक नैनोमीटर इतना छोटा होता है कि जो एक मानव के जो बाल रहते हैं वो लगभग अस्सी हज़ारवें नैनोमीटर है। तो आप सोच सकते हैं कि, कि नैनो कहने का मतलब कितना छोटा होता है। और इसी तरह जो नैनो फर्टिलाइज़र है वो फर्टिलाइज़र का सबसे छोटा रूप है। जैसे कि नैनो नाइट्रोजन होते हैं, जो नाइट्रोजन के जो अणु होते हैं वो सबसे छोटे रूप में ये उपलब्ध होता है। नैनो फर्टिलाइज़र में बहुत सारे गुण होते हैं। नैनो फर्टिलाइज़र जो होती है वो कई तरीके से फसल को जो है एक एक प्रकार से बोला जाए तो ये आर्टिफिशियली सोचने की इसमें कैपेसिटी होती है, ऐसे बोलें तो भी कम नहीं है। कहने का मतलब ये रहता है कि उसको हम लोग एक पर्टिकुलर काम के लिए हम कर सकते। किसी मिट्टी में सिर्फ पीएच पीएच अगर किसी मिट्टी में कम या ज़्यादा है तो जैसे कि हमारे मिट्टी में पीएच अगर ज़्यादा होते हैं तो उसको कम करने के लिए हम लोग सल्फ़र का यूज़ करते हैं। तो उसी तरीके से जहाँ भी मिट्टी के पीएच ज़्यादा है तो वहाँ पे हम लोग ऐसे नैनो फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं जो पीएच के हिसाब से रिलीज़ करे। जैसे कि पीएच ज़्यादा है तो वहाँ पे सल्फर को रिलीज़ करे और पीएच कम है तो वहाँ पर ये जो कैल्शियम है उसको रिलीज़ करे। तो इस तरीके से ये मतलब एक एडवांस समय की फर्टिलाइज़र है। तो फिर नैनो फर्टिलाइज़र के कुछ रूप होते हैं जो मैं आपको बताता हूँ। पहला होता है nano scale fertiliser. Nano particles जिसमें से पोषक तत्व तो होते हैं, इसमें छोटे छोटे पोषक तत्वों को जोड़ के बनाया जाता है। दूसरा होता है nano scale additives. Nano scale additives के जो है वो पारंपरिक फर्टिलाइज़र के एक रूप होते हैं। और तीसरा होता है nano scale coding. Nano scale coding में ये रहता है कि उसमें जो हम लोग जो हमारे जो पारंपरिक फर्टिलाइज़र हैं उसमें हम लोग विभिन्न विभिन्न फर्टिलाइज़र के मात्रा के हिसाब से हम लोग उसमें कोड कर सकते हैं एक छोटे से नैनो अणु में। ये तीन प्रकार की इसकी जो कक्षाएं होती है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं जो नैनो फर्टिलाइजर्स होते हैं, हम लोग इसको किस तरीके से मतलब कौन-कौन से गुण धर्म में हम बना सकते हैं।
सबसे पहले जो होती है कि स्लो रिलीज़, कहने का मतलब हम ऐसे नैनो फर्टिलाइज़र बना सकते हैं जो धीमी गति से रिलीज़ हो। कहने का मतलब जैसे कुछ क्रॉप्स होते हैं जो काफ़ी लंबे समय के, जैसे कि गन्ना हुआ, गन्ना लगभग एक साल की फसल होती है, तो उसमें एक बार खाद देना, दो बार खाद देना उसके लिए पर्याप्त नहीं होता है। लेकिन छोटे फसल जैसे हरी पत्ती वाला धनिया होता है, साग भाजी जो होते हैं वो छोटी उम्र की फसल होती है, तो उसमें फर्टिलाइज़र इसका कम मात्रा में देना पड़ता है। कम कहने का मतलब एक बार दो बार में उसकी लाइफ साइकिल पूरी हो जाती है। लेकिन जो ज़्यादा दिन के फसल होते हैं जैसे गन्ना हुआ, अदरक हुआ, इनमें हम लोग ऐसे फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं जो धीमी गति से अपने जो अपने जो फर्टिलाइज़र गुण है उसको रिलीज़ करते रहे। तो ये एक अच्छी फर्टिलाइजर्स है, ये भी एक कैटेगरी है। सेकंड जो कैटेगरी है वो है त्वरित रिलीज़, कहने का मतलब फटाक से रिलीज़ कर दे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो छोटे उम्र के जो क्रॉप होते हैं उसमें जल्दी रिलीज़ करने की ज़रूरत रहती है, तो उसमें हम लोग ये जो त्वरित रिलीज़ वाला जो नैनो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होता है कि जैसे कि जड़ में टच हुआ, पत्ते में टच हुआ तो रिलीज़ होना चालू हो गया, ये हो गया। तीसरा होता है कि स्पेसिफिक रिलीज़। ये क्या होता है कि ये जो नैनो पार्टिकल्स तब टूटते हैं जब उसमें सामान किसी विशिष्ट रसायन या फिर एंजाइम्स में उसमें टच होती है, तब वो नैनो नैनो जो फर्टिलाइजर्स हैं वो टूटते हैं, वरना फिर अपने आप को लॉक करके रखे रहते हैं। इसके साथ साथ होता है मॉइस्चर रिलीज। मॉइस्चर रिलीज में क्या होता है कि जैसे ही नमी आना शुरू हुआ मिट्टी में तो उस समय वो रिलीज़ होना शुरू होगा। इस तरीके से भी हम लोग उसको बांध सकते हैं। इसके बाद होता है हीट रिलीज। इसमें क्या रहता है कि जो टेम्परेचर के हिसाब से जो खाद की रिक्वायरमेंट होगी वो रिलीज़ होगी। इसके बाद पीएच रिलीज। पीएच रिलीज के बारे में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर पीएच ज़्यादा है तो भाई वहाँ पे क्या होगा कि ये सल्फर रिलीज़ हो जाएगा, और जहाँ पर पीएच कम है तो वहाँ पे कैल्शियम रिलीज़। तो ये पीएच के हिसाब से भी हम लोग उसको रिलीज़ कर सकते हैं, जिस जहाँ की मिट्टी में जितना पीएच रहेगा उस हिसाब से करते उसकी कैटेगरीज होती है। मतलब इस हिसाब से हम लोग इतने प्रकार से जो नैनो फर्टिलाइज़र को हम लोग बना सकते हैं। अभी तो फ़िलहाल इसके क्षेत्र में भी काम चल रहा है, हालांकि इसमें कुछ कमियां भी हैं, भविष्य में इसमें कुछ नुकसान भी हैं। डॉक्टर जो विशेषज्ञ हैं वो आगाह कर रहे हैं, हालांकि अभी शुरुआती हैं। और ये जो है जो हमारे रासायनिक फर्टिलाइज़र के जो एवज में इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, उसके मतलब उसके एक दूसरे पहलू बोला जा सकता है, यूज़ कर सकते हैं। और जो भारी मात्रा में हम लोग यूज़ करते जैसे पचास के जी, साठ के जी, सत्तर के जी या फिर पचास पचास के जी की जो बोरियां यूज़ करते थे, वहाँ पर शायद हम आगामी फ्यूचर में किलो के हिसाब से कर सकते हैं। और ये ऑर्गेनिक तरीके से रहेगा, तो जो रासायनिक फर्टिलाइज़र के ऊपर जो हमारी निर्भरता है शायद वो भी आने वाले समय में कुछ हद तक कम हो सकते हैं। ये था नैनो फर्टिलाइज़र से संबंधित। से संबंधित कुछ भी आपके सवाल या सुझाव होते हैं तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट करिएगा, और वीडियो अच्छा लगता है तो हर बार की तरह लाइक करिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसे जब भी नए वीडियोस आएँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।